दोस्तो दिपावली की सफाई में धन 13 से पहले घर से अवश्य निकाल पैके ये चीज वरना घर में होगी गरीबी और दरिद्रता का वास मालक्ष्मी नहीं करेंगी घर में प्रवेश साल भर रहेगी धन की कमी दोस्तो खुशियों और रोष्णी के इस्तिवहार दिपावली की दिन मालक्ष्मी का विशेश रूप से पूजन किया जाता है माना जाता है दिपावली पर मा लक्षमी अपने भगतों को आशिरवात देने उनके घराती है लेकिन अगर आपके घर में दिपावली के दोरान ये अशुब वस्तुएं होंगी तो मा लक्षमी आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएंगी और आपको सालभर धन की कमी बनी चाहीँ इसलिए घर में बर्कत हो और मा लक्षमी का घर में वास हो इसलिए आप सभी दिपावली से पहले यहां तक के धन uniqu 13 से भी पहले ही अपने घर से क्या वो चीज है जो वश्य ही निकाल पहके जिससे आपके घर में मा लक्षमी का वास हो और साल भर धन की कमी ना हो दोस्तों धन तेरस 23 अक्टूबर को इस साल पढ़ने वाली है और धन तेरस पर जो तिथी का महत्व है वो 13 तिथी का महत्व है तो 13 तिथी जो है वो 22 अक्टूबर 2022 को शाम 6 बज कर 2 मिनट से ले करके 23 अक्टूबर को शाम 6 बज कर 3 मिनट तक रहेगी आईए 23 अक्टूबर को धन 13 पूजा का शुब महरत जान लेते हैं कि पूजा आपको कप करनी है शाम का वक्त जो प्रदोश काल का समय रहेगा वो 23 अक्टूबर रवीवार को शाम को 5 बज कर 44 मिनट से 6 बज कर 5 मिनट तक का होगा तो इस अंतराल में आप लोग पूजा कर सकते हैं याने पूजन की कुल अवधी 21 मिनट की रहेगी इसके बाद अगले ही दिन 24 अक्टूबर को दिवाली है दिवाली के दिन लक्ष्मी गनेश के पूजन का सबसे शुब महरत प्रदोश काल को माना जाता है जो की 24 अक्टूबर को शाम 6 बजकर 54 मिनट से रातरी 8 बजकर 16 मिनट तक रहेगा इस बाद लक्ष्मी गनेश के लिए सबसे शुब काल एक घंटा 21 मिनट का है शास्तरों में बताया गया है जिस घर में गंदगी होती है उस जगह मालक्ष्मी प्रवेश नहीं करती और उस घर में दरिद्रिता का वास होता है इसलिए अपने घर से दरिद्रता और गरीबी को दूर करने के लिए सुख समरिद्धी की कामना के लिए मालक्षमी को अपने घर आमंतरित करने के लिए हम सभी धन 13 से पहले ही अपने घर की सफाई कर लेते हैं लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कुछ पुरानी चीजों को हम अपने घर से निकालनी की जगा उन्हें दोबारा घर में ही संभाल कर रख लेते हैं जिससे घर में नाकारात्मकुर्जा का संचार होता है और जिस घर में नाकारात्मकुर्जा होती है उस घर में लड़ाई जगड तो आप धन तेरस से पहले इन चीजों को अपने घर से अवश्य ही बाहर निकाल दें। तो आए जानते हैं कि क्या वो चीज है जो आपको धन तेरस से पहले ही घर से बाहर कर देनी चाहिए। और अगर धंतेरस पर आप ऐसा नहीं कर पाएं हैं, तो कम से कम दिवाली के दिन तो इन्हें जरूर घर से बाहर कर दें। क्योंकि घरी आपकी प्रगती का प्रतीक होती है, ऐसे में बंद घरी निश्चित रूप से आपकी उन्नती में बाधक है, इसलिए घर में बरकत और उन्नती के लिए आप इस दिपावली से पहले ही बंद घरी को अपने घर से निकाल पैके। पुराने जूते चपल हैं, तो उन्हें आप दिपावली के त्योहार से पहले सफाई करते समय अपने घर से बाहर निकालना ना भूले। जिन जूते चपल का प्रयोग नहीं करते, वो फटे हुए जूते चपल घर में नाकारात्मक्ता और दुरभाग्या को लाते हैं। दोस्तो तीसरी चीज है बरतन, हमारे घर में मंदिर के बाद सबसे प्रमुक स्थान होता है रसोई का, रसोई को हमेशा साफ सुत्रा रखना चाहिए, रसोई में कभी भी कबाड़ी कठा करके नहीं रखना चाहिए। के कारण बनते हैं और जिस घर में लड़ाई जगडा होता है वहां मा लक्षमी प्रवेश नहीं करती। आपके घर भी ऐसी भगवान जी की कोई मुर्ति या तस्वीर है तो उसे तुरंत ही आप अपने घर से निकाल दें। खान पर रख दें माना जाता है घर में अगर खंडित मुर्तिया या तस्वीर हो तो इससे घर में दुरभाग्या आता है और दोश लगता है और जीवन में कई तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ता है। साथ ही दिपावली की पूजा में मंदिर की अच्छे से सफाई करके ही पूजा करें तभी देवी लक्षमी की असीम क्रिपाप को मिल पाएगी। दोस्तो अगली चीज है खराब इलेक्ट्रोनिक सामान। दोस्तो अगली चीज है तूटा हुआ फर्नीचर अगर आपके घर में कोई फर्नीचर तूट गया है तो उसकी दिपावली से पहले मरम्मत करा ले। अगर ठीक ना हो सके तो उसे घर से बाहर निकाल दे। वैवाहिक जीवन की सुख शान्ती के लिए जरूरी है कि पति-पत्नी का पलंग तूटा हुआ बिलकुल भी ना हो। यदि पलंग ठीक नहीं है तो पति-पत्नी के वैवाहिक जीवन में परिशानिया आने की आशंका बढ़ जाती है। इसलिए इस दिपावली से पहले आप अपने घर के फर्णीचर को ठीक करा लें। यदि ठीक नहीं करा सकते हैं तो उसे अवश्य ही घर से निकाल पेके। नहीं तो पारिवारिक जीवन में कल्है और अशान्ती बनी रहती है। और जहां अशान्ती और कलहे होती है वहां मा लक्षमी का वास नहीं होता अगली चीज है जाडू, घर में टूटा हुआ जाडू नहीं रखना चाहिए नहीं इस्तमाल करना चाहिए अगर आपके घर में जाडू तूट गया है तो दिवाली से अच्छा और कोई मोका नहीं है इसे बदलने का आप इस दिवाली नई जाडू लेयाए और पुराना जाडू घर से बाहर कर दे नई जाडू जब आप लाएं इस दिवाली तो उस पर सफेद रंग का धागा जरूर बांद लें पीछे जाडू के हैंडल पर आप इसे बांद लीजिए और इसका भी पूजन करें रोली और चावल से और उसके बाद ही इसे इस्तमाल करें घर में तो ये है वो चीज़े दोस्तों जो आपको अपने घर से धन तेरस से पहले ही निकाल लेनी चाहिए और अगर आपने धन तेरस पर ये काम नहीं किया है तो कम से कम दिवाली के दिन से पहले ही आप इन्हें अपने घर से जरूर बाहर कर दें आई अब जानते हैं कि आपको धन तेरस के दिन कौन सी वो एक खास चीज है जो जरूर खा लेनी चाहिए दोस्तों वो है केला आपको बता दे कि धन तेरस के दिन केले का बहुत ही जादा महत्व होता है धन तेरस के दिन अगर आप केला खाते हैं तो इससे आपकी घर में सुक समरिधी के साथ ही स्वास्तिय भी आता है और दोस्तो इससे भगवान गनेश अती प्रसन होते हैं और भगवान गनेश विग्न हरता है अगर उन्हें आप प्रसन कर लें तो वो आपके सभी विग्न हर लेंगे इसलिए आपको इस दिन केला जरूर खा लेना चाहिए वहीं दोस्तो दिपावली के दिन गन्ने का बहुत जादा मेहतु होता है। इसका कारन यह है एक यह मा लक्षमी को आकरशित करते हैं। अगर आप अपने मुख्ये द्वार पर दोनों और गन्ने लगाते हैं तो मा लक्षमी आपके घर में जरूर दिपावली के दिन प्रवेश करेंगी। इसी के साथ आपको दिपावली के दिन गन्ना खाना भी जरूर चाहिए, मालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए ये छोटा सा काम तो आप कर ही सकते हैं, चलिए जानते हैं कि क्या वो चीज है जो दिवाली और धन तेरस के दिन खाने की भूल आपको नहीं करने चाहिए, दोस्त तो आपको लहसून प्यास का भी इस्तमाल नहीं करना है, खासकर मास मदीरा का आप जरूर ध्यान रखें, गाएं को केला इस दिन आप जरूर खिलाईएगा, इस दिन आप गाएं को रोटी खिलाईएगा, रोटी में थोड़ा सा गुड रखके खिलाईए, और साथ ही दोस्तों अगर आप गाएं को रोटी के साथ गुड खिला रही हैं, तो इस बात का खयाल रखें, कि गाएं बैठी हुई अवस्था में होनी चाहिए, खड़ी अवस्था में गाएं को गुड नहीं खिलाना चाहिए, और दोस्तों वैसे बहुत से लोग गर्मियों में भी गाएं को रोटी और गुड खिलाते हैं, तो आपको बतादू के गर्मियों में गाएं को गुड नहीं खिलाना चाहिए, आईए जानते हैं कि इस दिन आपको कौन से रंग के कपड़े पहनने चाहिए, और कौन से रंग के कपड़े आपको नहीं पहनने चाहिए, तो दोस् तो रंग बिरंगे नए धुले हुए साफ वस्तर आप कोई भी रंग के पहन सकते हैं, बस काला रंग ना हो, चटक काला नहीं होना चाहिए, आज कल मल्टी कलर का फैशन है, थोड़ा भूत काला रंग होता है आपकी ड्रेस में, बो चलेगा, लेकिन पूरी तरह से काला रंग है, तो वो आपको नहीं पहनना है कपड़ों में, इसके अलावा रंग बिरंगे कपड़े पहनी और इस बात का खायाल रखिए, कि नए धुले हुए साफ सुतरे वस्तर होने चाहिए, और कपड़े आपके कहीं से भी फटे हुए है, या थोड़ी बहुत सिलाई उनकी उध हुई है, तो उन्हें ठीक करवा क्या पहनिए, तो इस दिन आपको साफ और शुद वस्तर ही पहनने हैं, धन तेरस की रात यम के नाम का दीपक आपको जरूर लगाना चाहिए, यम का दीपक घर में अकाल मृत्यू से बचने के लिए लगा जाता है, परिवार की सुक्षान स्फि काल मृत्यू ना हुगर में, इसके लिए आपको रात के समय यम के नाम का दीपक लगाना चाहिए, और इस दिपक में आपको कौड़ी और सिक्का जरूर डालना चाहिए, दोस्तो एक रुपए का सिक्का और एक कौड़ी आप इसके अंदर जरूर डालेे तुलसी के पास रात के समय रख देना है बस ये छोटा सा काम कीजिए और देखिए दोस्तों किस तरह से आपके घर में पूरा वर्ष धन की बरकत होगी क्योंकि दोस्तों इससे मा लक्ष्मी प्रसन होगी और रात के समय आपके घर में प्रवेश जरूर करेंगी तो आप पाद